तो इससी मशीन एक बरिया मरें चावर्ण गाड़े हैं मैंने अगर बात करें न यह हमारा N70 का साधे 7HP का मोटर लगा हुए और यह अगर जो दान डाला गया है तो वो कितनी बार वापिश करना पड़ेगा यह क्तो दान और इंदर सान का च्छिलका उतार निकाल दिया है और यह के टी ऐसा दान निकाल देते हैं चक्की तड़ करेंगे और इस अदर फकेट लगे होते ही देखिए और यह बडियो को लिफ्ट करती है जी बिलकुल वो लिफ्ट करते रहते हैं और आटोमेटिकली इस अदर की मजद के साथ इसके अदर दोष्पी का मोटर लगा होता है लग से और यह सारा मेटीर अपका हॉपर भी आ रहा है और य इसमें तो चावल नहीं है बिलकुल जी यह अकिला चिलका है बूसा बोला जाता है साफ चावल आजे से बहार आ रहा है और भूसा इसमें कोई चावल का दाना भी नहीं बिलकुल एक भी नहीं है जी यह हमारे राइस विल दस हैश्पी मोटर के साथ है दस हैश्पी मोटर है जिसमें यह देखिए यह की बार में दान का छिटा उतार के पॉलिश कर देती है दिखिया यह काम तो सेम करते है पस लोग परड़क्शन का परकोता है जी कर देखिए देखो यह वो मसीन है वारूल सर यह सारे नेटबोल्ट जो भी को पत्थर कंकर होगा यहां से बाहरा जाएंगी साथ में जाओल में निकालेगी और साथ में इसको बोला जाता है दी स्टोनर सिक्सें सेवंटी मतलब आपको खेत में से धान को काटने के बाद थ्रेशिंग करने के बाद कीसे इस वापर में डाल देना है उसके बाद आप देख सकते हैं मैं कुछ नेटबोल्ट अब साथ चावला वहां से बाहर आएगा और थोड़ी बहुती किनकी है वह अलग से बाहर आएगी आप ग्रेडिंग करते हैं जावलों की हमने देख लिया इनका डेमो आपको कैसे लगा प्रेंका जी हमारे 670 के अलग लग मॉडल्स मैंने आपको दखाई हैं दोस्तों यह जो ह जो मॉडल नंबर है 670 है इसके अंदर साले 7 HP मोटर में उसके बाद 10 HP मोटर में और जो मेरे किसान भाईयों बहनों की डिमांड रहती है न कि हमारे एरिया में बीजली की समसे रहती है हमें डीजल इंजिन के साथ मशीन चाहिए उन लोगों की स्पेशल डिमांड के उपर ह है जो हमारी मशीन है दोस्तों इसे बोला जाता है बीस टोनर 670 विद वाइबरेटर अटेच्मेंट मलें इसके आगे एक वाइबरेटर स्क्रीन लगी होती है उससे आपकी चावलों के ग्रेडिंग हो जाती है इन मशीनों में आपने धान को डालना है और धान का छिलका उत अगर धान फसल की बात करें न तो पहली बात तो हिंदोस्तान के कुछ राजिये ऐसे हैं जहां पर साल में दो से लेके तीन बर धान की खेती की जाती है और इन मशीनों के साथ आप बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं बहुत कम इंवेस्टमेंट के साथ तो दोस्तों की थीफिस कनेक्शन में चलती है जी अगर बात करें कि एक गंटे में इसको बोला जाताए जी अपर दोस्तों को यह चाहते हैं कि में बार बार इसकी होपर के अंतर धान को डालना ना पड़े उन लोगों के लिए हमने ये एलिवेटर डेप कर दिया है एलिवेटर का जो प्राइज है दोस्तो 55,000 प्या है 55,000 प्या का एलिवेटर आप अलग से लेकर किए किसी भी मशीन के साथ लगा सकते हो एलिवेटर के अंदर प्रेंग का मैं 2HP की मारी मोटर लगी होती है और वो सिंगल फेस पर भी चल जाती है अगर बात करें मोटर आपने बता दी है इसकी मोटर आपने बता दी है तो सर एक तो आप इसको ये बताईए कि हमारे दसको इसको कितने इम खरीद सकते है जो प्रेंकर जी हमारा 6N70 का 7.5HP की मोटर के साथ प्राइज है वो 95,000 प्राइज है 95,000 इंकलोटिंग GSTN ट्रांस्पोडेशन हिंदोस्तान के किसी भी कोने में दोस्तों आप मुंगवाना चाहते हो 95,000 पे में यह 7.5HP की मोटर वाली मशीन हम आपको दे देंगे और एडवांस राच्ची ओर्डर करने के लिए आपको सिर्फ 15,000 पे देना होगा जी 15,000 पे जी और सर यह चलती कितने फेस में है यह थ्री फेस कनेक्शन में चलती है सारी यह कमर्शिल कमर्शिल राइस मिल्स होती है इनके लिए घरिलू कनेक्शन में नी यह थ्री फेस कनेक्शन में ही चलेंगी मेशीन तो सरा अगर बात करें फिर इसकी उसके बाद प्रेंका जी कुछ लोगों की डिमांड हमें आती है कि मैं प्रेडक्शन इससे भी ज्यादा चाहिए तो दोस्तों आपकी स्पेशल डिमांड के उपर 600 से लेके 700 केजी पर आवर प्रति घंटा 6 से लेके साथ कॉंटल प्रेडक्शन वाली मशीन हमारी 6N70 10 HP मोटर के अंदर इसके अंदर जो मोटर हमने लगाई हुई है प्रेंका जी कॉपर वैंडिंग की है और पूरे 10 HP की मोटर है तो सरी ये पकी बात है कि कॉपर की है मैंने पकी बात है जी तो कॉपर बोल रहा हूँ कॉपर की ही होगी बिल्कुल बिल्कुल जी देखो अगर तो आपको लेना है अकेला राइस मिल 10 HP की साथ ये आपको मिलेगी दोस्तो एक लाग पांच हजार रपे की और अगर आपको एलिवेटर अटेच्मेंट लेनी है 55,000 की एलिवेटर अटेच्मेंट आप अलग से भी ले सकते हो एक लाग पांच हजार की मशीन लेने के लिए आपको एडवांस राशी सिर्फ 20,000 पे देना होगा अलिवेटर आप किसी के साथ भी अटेच्च कर सकते हो अलिवेटर का जो अलग से एडवांस है 15,000 पे होता है जैसे आपने बताया आट़ चक्की चलाना है त Ärवाला कोलू चलाना है यह लाइन शाफ्ट पर भी Health काम काम आजाती है बिल्कुल सी चक्की पार आप चलाना चाहते हो मोटर आपके पास है लाइन शाफ्ट लगा कर आप से और आप इन जुर्दिवेधर मोटर नहीं प這व कर हैं मोटर अलग से छोड़के मदल चकी चकी खरीद सकते हैं पर को राइस मिल भी आप ले सकते हो के लिए एक चीज और है जिसे आपने बताया कि बहुत सी जंग पर बिजली नहीं है नहीं है बिजली की समस्या है लेकिन यह चीज एक और कामाव है हम नगामा में देख्या है कि ग चेज गंटे बिजली आती नहीं उन लोगों की डिमांड हमें आती थी कि पारूल भाई हमें मशीन डिवेलफ करके दो डीजल इंजन के साथ तो दोस्तों आप लोगों की स्पेशल डिमांड के उपर हमने डीजल इंजन डिवेलफ कर दिया है यह पूरा हमारा 9 HP का डीजल है इसके अंदर लगाया हुआ और बहुत अच्छी क्वालिटी का इंजन है परेंका जी एक घंटे में मातरा आपका एक लिटर डीजल कंस्यूम करता है और एक लाख पच्छीस अजार पे में यह कंप्लीट मशीन डीजल इंजन के साथ हम आपको दे देंगे और इसकी अग पैसे कमाने की मशीन नोट चापने की मशीन है जी बिलकुल जी अगर को करन वाला हो मेहंती बंदा चाहिए जी और यह दोस्तों मारी मशीन है सिर्फ 25,000 पे की राशी देखर कि आप इस मशीन को चिपर एगरी एकिप्मेंट में बुकिंग करवा सकते हैं और सर अब बारी आती है इस मशीन की जो अलग से नट बोल्ट चाहिक कुछ भी इसमें वह तो निकाल देती इसको प्रिंक में बोला जाता है डी स्टोनर 670 डी स्टोनर का मतलब दोस्तों मैं आपको समझाना चाहूंगा जैसे आपने खेत में से धान को काटा काटने के बाद आपने थ्रेश के अंदर जाएगा और छिलका उतार के एक ही बार में पॉलिश कर देगी एक बहुत जब अच्छावलों की ग्रेडिंग करनी है अपना ब्रैंड बना के पैकेजिंग करनी है तो थोड़ा बोदा टूटा वह चावल होगा वह अलग हो जाएगा यह मारी मशीन है जी 10 HP मोट ऑलते हैं यहां से मुट फिर याजे थोड़ा और किनकी वर और यहां से बिलकुल वारेक बिलकुल जी यह तीन परकार की ग्रेडिंग करेगा जो किनकी होगी अलगा यह साफ चावल अलग से आएगा यह जबीशावल अब्स पाल निकलाएगी हो जुआ शारी शोग विया प्रेंडिंग की है और थ्री फेस्ट कनेक्शन में दोस्तों आपकी चलती है इसका जो प्राइज है एक लाख साथ हजार प्या है और एडवांस राशी आपको तीस हजार देना है पुछ लोग प्रिंकर जी हमें बोलते हैं कि हमें इसके साथ एलिवेटर अटेच्मेंट भी देनी है तो दोस्तों एक लाख साथ हजार की हमारी मशीन होगी पच्पन हजार की एलिवेटर अटेच्मेंट आप अलग से लेकर के इसमें भी लगा सकते हो और इसकी जो परड़क्शन है मारी डी स्टोनर सिक्सेन सेवेंटी का छे से लेके साथ कोंटल इसकी परड़क्श चेहर हैं आप बाई बस बाई रेलवे बाई किसी भी तरीके आप हमारी कंपनी में आईए आप देखिए दोस्तों आपको सिक्सेन सेवेंटी का कौन सा मॉडल पसंद आता है अगर आप फिर भी घर बैठें मंगवाना चाहते हो तो उसके लिए मेरे से बात करने के लिए मे स्क्रिप्शन बॉक्स में दिखेंगे बस एक बात का ध्यान रखिए जब भी आपकी मेरे किसी एक्जीक्यूटिव से बात होती है उनको बोलिए मेरी पारूल भाई से मेरी राहूल भाई से वीडियो कॉल पर बात करवा दो आप बेफिकर होके हमें और कर दो सिक्सेन सेव परिंका जी फुल वरंटी है एक साल की भीतर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं बिल्कुल फ्री आफ कॉस्ट आपको पार्ट्स दूँगा उसके बाद भी को स्पेर पार्ट आपको चाहिए हमारी कंपनी में हर्दम मिलेगा सर एक चीज और बता दो हमने सारे चीज आते हो तो आपका मैं बहुत रिगार्ड करता हूँ आपके चैनल का स्क्रीन शॉट मेरे नमबर या राहूल भाई के नमबर पर आजाने से मैं वादा करता हूँ आपके साथ 670 का कोई भी मॉडल हमें कस्टमर और करता है एक जाली तो मशीन के अंदर लगा रहेगा जाली ह होता है और एक जाली आपके चैनल का स्क्रीन शॉट आ जाने पर चाहे वो साड़े साथ एच्पी वाला मशीन ले रहा है दस एच्पी वाला चाहे डीजल इंजन वाला और चाहे डी स्टोनर 670 एक राइस जाली हम बिल्कुल फ्री देंगे जिए लगसे कोई चार्ज नहीं लेंगे साड़े 4,000 पे का जाली होता है और जाली भी हमारा बहुत हैवी ड्यूटी गई देखेंगे तूटने वाला नहीं है जी बिल्कुल जी बहुत अच्छी क्वालिटी का जाली होता है एक जाली हम फ्री आफ कॉस्ट साथ में देंगे जी च्यारों चक्यों के साथ च काम की चीज है और शीदी सीदी बातिया पीसे चापन की मशीन है बाकि आप तो चावल देखा दी थे भी कि एक बारी में एक दुखी हो आख रहा है अठका फेर पोलिस करो फेर दुबारा डालांगे फेर उस किन के लेकड़ेगी पर यह एक बारी में इसे चावल जाक है अगले के चावल काड़ का सको हो और गेल की पीशे लेशको बिल्कुल जी क्यों फारोल सर बिल्कुल सभी बोल रहे हैं यह चीज तो आपने बहुत बढ़ी अपना दिपर धने वाद जी धने वाद तो जिसने भी लेड़ी है सारी चीज बता दिये स्क्रीन पर है न